भरोसा खुद पर रखो, भरोसा खुद पर रखो तो ताकत बन जाती है और दूसरों पर रखो तो कमज़ोरी बन जाती है। इसलिए हमेशा खुद पर भरोसा करें, खुद का आत्मविश्वास जगाएं। Myself doctor Mamta Sharma welcomes you in my YouTube channel Government to Governance. देखिए, लगातार हम अभी तक पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की थ्योरीज को कवर कर रहे हैं और उसके बाद जो थ्योरीज का ही एक पार्ट है प्रिंसिपल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस, तो उस उन्हीं प्रिंसिपल्स को हमने कवर किया है। जैसे अभी आपको डिसेंट्रलाइजेशन, सेंट्रलाइजेशन, ये सारे स्पैन ऑफ कंट्रोल, ये सारे मैंने टॉपिक आपको करवाए हैं, हायरार्की भी करवाया है। और आज का जो हमारा टॉपिक है communication, वैसे तो बहुत ही कॉमन टॉपिक है लेकिन इसको पूरी तरह से समझना भी बहुत ज़रूरी है। एडमिनिस्ट्रेटिव वे से हम किस तरह से communication को समझते हैं, तो ये जानने के लिए आप वीडियो पूरी एंड तक देखें और अगर अब तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब करें। तो हम यहाँ पहले आते हैं कि communication born by the word Latin word communis. देखिए, हर वर्ड का जन्म जो है एक मिलते जुलते शब्द से होता है। तो यहाँ पर जो कम्युनिस्ट वर्ड है, लेटिन लैंग्वेज का जो कम्युनिस्ट वर्ड है, उसका मतलब है means to understand the views, यानी कि विचारों को समझना। communication मीन्स कि अपने विचार दूसरों को समझाना और दूसरों के बातों को या दूसरे के विचारों को समझना। देखिए, सही communication वही होता है जिसमें जो मैंने आ, किसी से बात कही, जिस मीनिंग में कही, जिस अर्थ में कही, वो उस अर्थ में उसको समझ आई, तो वही communication कहलाता है। लेकिन अगर communication में गैप हो जाए, यानी कि अब मैंने कहा कुछ और, दूसरे ने समझा कुछ और, it means कि जो कहने में है तो वहाँ से वहाँ से जो बात निकली है वो सही तरीके से नहीं निकली, या तो उसका मीन सही नहीं था या उसका मोड सही नहीं था, मतलब कुछ ना कुछ उसमें कमी थी, तो communication गैप वहाँ पर आता है। तो इसलिए communication का जो मीनिंग है वो यही है कि दूसरों की बातों को खुद समझना और खुद की बातों को दूसरों को समझाना। This is the main base of communication. उसके बाद हम आएंगे टाइप्स ऑफ communication, यानी कि communication कितने तरह का होता है, कितने प्रकार का होता है। पहला है formal and informal communication. देखिए, formal communication के भी जो है पार्ट होता है जिसको हम रिटन communication बोलते हैं। रिटन communication हमेशा Formal communication में आता है। जैसे कि आप देखते हैं, अगर आप किसी स्कूल में पढ़ते हैं, कॉलेज में पढ़ते हैं, आपको कोई भी इंफॉर्मेशन दी जाती है that will be display on the notice board, वो रिटर्न में होती है, या रिटर्न बोर्ड में आपको नोटिस निकाले जाते हैं और उस पर जो है आपके साइन लिए जाते हैं। This is also the written record. तो ऐसे ही जो Formal जो communication है वो ज़्यादातर Formal ऑर्गेनाइजेशन में ही चलता है, जहाँ पर बातचीत का एक रिकॉर्ड रखना पड़ता है ताकि उसको फ्यूचर में यूज़ किया जा सके। फिर आता है informal communication. Informal communication का मतलब क्या है कि मैंने कोई भी बात अपनी फ्रेंड से कही, उसने कहीं और कही, दिस इज़ अ informal, कि उसका हमने कोई रिटर्न रिकॉर्ड नहीं रखा या हमने उसकी ये ज़रूरत नहीं महसूस की कि मुझे इसको रिटर्न तरीके से देना चाहिए, ठीक है। तो कोई भी बात हम एक दूसरे से करते हैं तो informal communication कहलाती है। हमने किसी को आवाज़ लगाई, किसी को कोई काम कहा, किसी को फाइल पकड़ाने के लिए कहा, तो ये सारे जो है informal communication में या ओरल communication में आते हैं। उसके बाद है Internal communication. देखिए, Internal communication को हम हिंदी में आंतरिक संचार बोलते हैं। आंतरिक संचार का मतलब क्या है कि एक डिपार्टमेंट, चाहे स्कूल, चाहे कॉलेज का, चाहे कोई government डिपार्टमेंट या पब्लिक प्राइवेट डिपार्टमेंट, कोई भी डिपार्टमेंट है, उसमें जब इंटरनल लेवल पर यानी कि कोई communication सिर्फ अपने एम्प्लॉयज़ या अपने कंसर्न लोगों के साथ किया जाता है तो इसको Internal communication कहा जाता है। उसमें कोई भी बातचीत बाहर के किसी पर्सन से, किसी एम्प्लॉय से नहीं की जाती है, तो वो उसमें ज़्यादातर हम हर, हम Formal communication को काउंट करते हैं। उसके बाद है External communication. External communication का मतलब यही है कि जब कोई बात बाहरी व्यक्ति से की जाती है, बाहरी एक्सटर्नल पर्सन के साथ कोई बात शेयर की जाती है, अपने व्यूज़ उनको बताए जाते हैं, उनके व्यूज़ उनसे लिए जाते हैं, तो वो सारा External communication है। जैसे कि हम देखते हैं कि कोई भी जब रिसर्च होती है, रिसर्च मेथोडोलॉजी में ये दोनों चीज़ें बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती हैं, इंटरनल और एक्सटर्नल, क्योंकि जब भी कोई भी टॉपिक के ऊपर रिसर्च की जाती है उसमें जो बेनिफिशरी बाहर के हैं तो उनसे भी जो है रिलेटेड टॉपिक के बारे में व्यूज़ लिए जाते हैं, चाहे वो इंटरनल, चाहे सॉरी वो रिटर्न में लिए जाएं या वो ऑरली लिए जाएं। तो जब बातचीत बाहरी लोगों से की जाती है, उनके व्यूज़ को जानने का एक मेथड बनाया जाता है, तो उसको External communication भी कहा जाता है। उसके बाद है Inter-personal communication.
इंटरपर्सनल communication होता है कि जब एक स्तर के लोग आपस में बात करते हैं, जैसे कि आप बच्चे फ्रेंड्स आपस में बात कर रहे हैं, या कोई दो लेवल के ऑफिसर आपस में बात कर रहे हैं, या कोई एक ही लेवल के जो आ, कोई एम्प्लॉयज़ हैं वो आपस में बात करते हैं, तो वो इंटरपर्सनल communication होता है। उसमें कोई भी Formal और informal communication जो है उसको मद्देनज़र नहीं रखा जाता है और उसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं होती है कि जिसको ऑन द रिकॉर्ड रखा जाएगा। जिसकी प्रॉब्लम है वो अपने सॉल्यूशन के लिए अपने फ्रेंड से बात करता है और आपस में बातचीत करना ही इंटरपर्सनल communication कहलाता है। उसके बाद है upward and downward communication. Upward communication का मतलब होता है नीचे से ऊपर की ओर, यानी कि जो हायरार्किकल सिस्टम में अभी आपने देखा है कि कोई भी बात जब कोई भी काम की रिपोर्ट नीचे से ऊपर की तरफ जाती है, ये हमारा हायरार्किकल सिस्टम होता है और इसके बेस से जब कोई बात यहाँ ऊपर तक आती है तो इसे हम अपवर्ड communication यानी कि ऊपर की ओर का communication कहेंगे। जब कोई भी ऑफिसर अपने सबॉर्डिनेट को ऑर्डर करता है या कोई भी एम्प्लॉय अपने सबॉर्डिनेट एम्प्लॉयज़ को जब किसी भी काम के लिए बोलते हैं, ऑर्डर करते हैं, तो वो डाउनवर्ड communication यानी नीचे की ओर का communication संचार कहलाता है। तो ये हमने टाइप्स ऑफ communication किए हैं और अगली वीडियो में मैं आपको एलिमेंट्स ऑफ communication और मीन एंड मोड जो भी हैं इसके आ, साधन हैं वो सारे आपको अगली वीडियो में मैं कवर करवाऊंगी। तो तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।